Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो ctet के द्वारा ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से ये बताया गया है कि ctet दिसंबर 2022 का जो एग्ज़ाम 11/1/2023 को था, 18/1/2023 को और 24/1/2023 को, जिसका भी पेपर था, जितने भी कैंडिडेट्स के पेपर थे इस डेट को, तो कुछ टेक्निकल इशू की वजह से इन 11, 18 और 24 का जो भी एग्ज़ाम था उसको रीशेड्यूल किया जाएगा और आपकी एडमिट कार्ड जो है आपका दोबारा से आएगा। Revise admit card is now available on CTET website. मतलब 11, 18, 24 का आप देख लीजिए कि आपका किस दिन पेपर, 11, 18, 24 इन तीनों में से किस दिन को आपका पेपर था, तो आप सभी का जो पेपर है ना अब दोबारा से होगा, एडमिट कार्ड दोबारा से आएगी और वो आ चुका है। देखिए यहाँ पर लिखा है कि अवेलेबल है ctet के वेबसाइट पे, तो आपको क्या करना है, उसको डाउनलोड करना है रिवाइज्ड एडमिट कार्ड को and appear in the examination accordingly. Please note that no further chance will be given for appearing the, in the exam. इसके बाद से आपको कोई भी चांस नहीं मिलेगा। And applicants are advise to visit regularly CTET official website. हमेशा आपको चेक करते भी रहना पड़ेगा। तो चलो ये तो मैं आपको बता दूंगी, आप मेरे चैनल से जुड़े रहोगे तो जैसे ही इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपको बता दूंगी। और ये ऑफिशियल नोटिस है ctet dot N I C dot in पर आया है। आज की डेट ये देखिए 27/1/2023 को, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है और आप प्लीज़ कमेंट करके बताना कि क्या आपका पेपर 11/1/2023, 18/1/2023, ये आप देख रहे हो ये जनवरी वाले शिफ्ट हैं, ठीक है ना। और ये, ये तीन जो है इसलिए दोबारा से हो रहे हैं क्योंकि उस दिन जो है टेक्निकल इशू आए थे जिसकी वजह से बहुत से बच्चे हैं उनका पेपर नहीं अच्छा हो पाया था, इवन कैंसिल भी कराई गई थी, इसी वजह से ये आ रहा है। बाकी लोग परेशान मत होना, जिसका जिस डेट को है उसी डेट को पेपर होगा। ये केवल 11, 18, 24 वाले बच्चों के लिए आया है। और याद रखो इन आप सभी का एडमिट कार्ड आया है, डाउनलोड करके चेक कर लो, ठीक है ना। और जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन और आएगी इस चैनल के माध्यम से मैं आपको बता दूंगी, तो चैनल पे जुड़े रहो, सब्सक्राइब कर लेना जरूर ताकि इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching.